पेट साफ करने और कब्ज को जड़ से खत्म करने का आज मैं आपको इस वीडियो में 100% नेचुरल जो हमारी आयुर्वेद के ग्रंथ चरक संहिता में नुस्खा बताया गया था वो बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके एक लाइक से मेरा मनोबल बढ़ता है, मेरा मोटिवेशन अप होता है, मुझे कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत मिल जाए। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए तीन से चार चीज़ों की आपको आवश्यकता पड़ेगी। पहली चीज़ यहाँ पे हमने लिया, आप लोग इसको क्या कहते हैं आपके गांव में, आप किस शहर से बिलोंग करते हैं और आपके वहाँ पे क्या कहते हैं, मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। दोस्तों, ये जो जड़ी बूटी आप अपनी स्क्रीन में देख रहे हैं इसका नाम है मुलेठी। दोस्तों, जितने भी गायक हैं जो अपने गले को साफ करना चाहते हैं, जो सिंगिंग करते हैं, वो इसका प्रयोग करते हैं। गले के लिए बहुत अच्छी होती है ये। और साथ में पेट के लिए जिनको कब्ज की समस्या होती थी पहले पुराने ज़माने में, उनको अजवाइन के साथ में मुलेठी का और साथ में गुड़ का, शक्कर का सेवन करवाया जाता था। जिनको भी कॉन्स्टिपेशन की, कब्ज की, पेट में गैस के गोले बनने की समस्या, खाया पिया शरीर में ना लगना, हजम ना होना, इस तरह की जितनी भी प्रॉब्लम, इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता आपकी उम्र कितनी है। एक बार में सुबह उठ करके अगर आपको संडास नहीं आता है, इसका मतलब है आपको कब्ज की शिकायत हंड्रेड परसेंट है। इसको ठीक करने के लिए मुलेठी का प्रयोग अति उत्तम माना जाता है, लेकिन प्रयोग करने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए। दोस्तों, जिनका भी पेट खराब होता है उनको कभी भी रात को 10 बजे के बाद में जागना नहीं चाहिए और सुबह अपने आप आपकी नींद खुल जाएगी अगर आप 9-10 बजे के बीच सो जाएंगे 8 घंटे के अंदर अंदर। मान के चलिए अगर आप 9 से 10 के बीच सोते हैं तो आप अपने आप 5 बजे उठ जाएंगे। तो ऐसे लोग जो सुबह सूर्य उदय होने से पहले बिना अलार्म के उठ जाते हैं, वो तभी होगा जब आप रात को टाइम पे सोएंगे, तो उनका कभी पेट खराब नहीं होता है, उनको कभी भी कब्ज की, कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत नहीं होती है। जो ज़्यादा टेंशन लेते हैं, चिंता करते हैं, उनको भी कब्ज की शिकायत होती है। दोस्तों, दूसरे नंबर पे यहाँ में हमने लिए क्यूमिन सीड्स। दोस्तों, आप लोग इसको हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नीचे अवश्य बताएं कमेंट बॉक्स में। यह है अजवाइन। दोस्तों, अजवाइन तो आप सभी को पता होगा, सभी के घर में हमारी दादी नानी पुराने प्राचीन काल से पेट साफ करने के लिए, किसी को टट्टियां लग जाती थी, उसके लिए दोस्तों अजवाइन का प्रयोग सबसे अच्छा माना जाता है। लेकिन आज मैं आपको ये जो इस वीडियो में प्रयोग बता रहा हूँ ना, इसको आप एक महीने के लिए स्टोर करके रखिए। छोटे बच्चों का पेट खराब हो जाता है, बड़े बुजुर्गों का, नौजवान युवतियों का, युवकों का पेट खराब हो जाता है। आप सिर्फ ये होम रेमेडी हल्के गुनगुने पानी में एक चम्मच डाल के दे देना। मैं आपको गारंटी देता हूँ, मैं आपको विश्वास भरोसा दिलाता हूँ कि ज़िंदगी में दोबारा आपका कभी पेट खराब नहीं होगा। अगर हो तो ये जो आयुर्वेद की दवा आप घर पे देसी तरीके से तैयार करेंगे, इसका सेवन कर लेना। लगभग लगभग मान के चलिए अगर आप एक महीने का प्रयोग बना रहे हैं ना तो 100 ग्राम की मात्रा में मुलेठी ले लेना और 100 ग्राम की मात्रा में ही अजवाइन ले लेना। मैंने यहाँ पे कम ग्राम की मात्रा में लिया क्योंकि एक हफ्ते का मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। तो दोस्तों आपको करना क्या आगे, एक चीज का ध्यान रखें, जिसको भी कब्ज की शिकायत है उसको गलती से भी दोस्तों एक दिन में दो बार से अधिक भोजन नहीं करना है। पेट भर के खाएं, सुबह टाइम पे भोजन करें, यानी कि 8 से 9 से 10 बजे से पहले पहले, और अपने खाने का टाइम फिक्स रखें। और शाम को सूर्य उदय होने के आसपास में आपको भोजन करना शुरू करना है। बीच में 8 घंटे का गैप दीजिए और एकादशी जब, यानी कि एक दिन जो फुल मून डे होता है उससे एक दिन पहले आपको फास्टिंग करना, पेट को सिर्फ उस दिन पानी पिए, फास्टिंग करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको प्रयोग करने का सही तरीका बताऊंगा, लेकिन ये जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ ना, ये आयुर्वेद के जो नियम बता रहा हूँ, इनका पालन करना गलती से भी ना भूलें। यहाँ पे गिलास में देख सकते हैं, ये जो मैंने पानी लिया है ना दोस्तों, यह है तांबे के बर्तन का पानी, यानी कि जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं कॉपर वेसल। दोस्तों तांबे के बर्तन का पानी अति उत्तम होता है, सबसे ज़्यादा बेहतरीन होता है जिनको कब्ज की शिकायत होती है, पेट में जिनके खाया पिया शरीर में नहीं लगता है। तांबे के बर्तन के पानी को यहाँ पे मैंने कांच के गिलास में डाला है। मेरे घर पे यहाँ पे 15 लीटर का तांबे का जो बड़ा वाला मटका होता है वो पड़ा हुआ है। थोड़ा सा महंगा आता है, लेकिन आप लोग लाइफ टाइम की एक बार की एक इन्वेस्टमेंट टाइप होगी तो ये ज़रूर करें। दोस्तों यहाँ पे मैंने क्या किया है, लगभग एक छोटा चम्मच यहाँ पे अजवाइन इसके बीच में डाल दी है और साथ में यहाँ पे मैंने एक दूसरी कटोरी ली है और यहाँ पे जो मुलेठी है ना, मुलेठी की दो लकड़ियाँ, साइज़ आप देख लीजिए कितना ले रहा हूँ मैं, इतनी लकड़ियाँ यहाँ पे मैं पानी में डाल करके रात को सोते समय इसके बीच में भिगो करके रख दूंगा और अजवाइन भी मैंने वहाँ पे भिगो दी है। आयुर्वेद के कुछ और नियम बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं आपके लिए जानना, जिनको कब्ज़ की शिकायत है, Constipation की प्रॉब्लम है। जिनको भी कब्ज़ की शिकायत है उनको सुबह उठ करके एक से डेढ़ गिलास पानी तांबे के बर्तन का ज़रूर पीना चाहिए और स्टार्टिंग के एक महीने में आधा छोटा चम्मच त्रिफला चूर्ण, अगर हो सके तो रात को मिट्टी के बर्तन में त्रिफला को डाल के रख दें, हल्का सा थोड़ा सा पानी डाल के पेस्ट बना करके, और सुबह पानी डाल करके पिएं, वो ज़्यादा भी फ़ायदा करेगा। ये एक महीने के बाद में त्रिफला चूर्ण के पानी का प्रयोग बंद कर दीजिए, लंबे समय में नहीं करना होता है इसका प्रयोग, वरना ही उल्टा नुकसान करता है, आपकी बॉडी उसी पे डिपेंड हो जाएगी फिर त्रिफला पे। तो दोस्तों उसके बाद में यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मुलेठी को तो पहले धो लेता हूँ अच्छे से, क्योंकि इसमें धूल मिट्टी होती है जैसे आप दुकान से खरीद करके लाते हैं। इस तरह से दोस्तों आपको मुलेठी को धो लेना है। इसको रात को चाहें तो आप पूरे 8 घंटे के लिए पानी में डाल करके भी रख सकते हैं, बहुत बेहतरीन होती है दोस्तों ये। इसके अलावा सबसे ज़रूरी बात, जिनको भी कब्ज़ की कॉन्स्टिपेशन की शिकायत है उनको ज़्यादा मसालेदार खाना बिल्कुल भी गलती से नहीं खाना है। कई लोग क्या करते हैं, उनको ज़्यादा एकदम चटपटी चीज़ें खाने की आदत है, बाज़ार के मोमो, इडली, वड़ा, सांबर, कुलचे, इस तरह की चने, मूंग, पता नहीं क्या क्या खाते हैं दोस्तों, बाहर की मैं बोल रहा हूँ मसालेदार, तो आपको वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना। अब देखिए यहाँ पे मैंने धो के मुलेठी यहाँ पे डाल दी थी और साथ में अजवाइन डाल दी थी एक गिलास पानी में, और यहाँ पे मैं इंडक्शन को ऑन कर रहा हूँ। इंडक्शन को ऑन करके धीमी आंच पे मैं इसको उबाल लूँगा सबसे पहले तो। ये आप अगर रात को चाहें ना तो अजवाइन को पानी में भी भिगो करके रख सकते हैं, जिस तरह से मैंने अभी किया ना, पाँच मिनट में कर लिया, ये मैंने आपको दिखाने के लिए किया था। और अजवाइन को, और अगर आप साथ में मुलेठी को पानी में भिगो करके रखते हैं, वही पानी को अगर आप उबालेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। धीमी आंच पे इसको उबालना शुरू करते हैं। इसमें कुछ और चीज़ें मिलानी है जो कि अभी मैं आपको आगे वीडियो में बता रहा हूँ। यहाँ पे मैंने छोटा टुकड़ा लिया अदरक का, लगभग आधा इंची के आसपास। तो अगर आप एक गिलास बना रहे हैं तो आधा इंची अदरक का टुकड़ा कूट करके अगर अदरक ले रहे हैं तो उससे भी आधा, आधे का भी आधा इंची डालें। मैं बिना कूटे डाल रहा हूँ, खड़ी हर ये जो अदरक होती है वो डाल रहा हूँ। तो आपको दोस्तों इस तरह से ले लेना है, ये जो जिंजर वाटर होता है। आपको उसके बाद जैसे ही उबाला आ जाए उसके बाद में छान करके इस तरह से इसको बाहर निकाल लीजिए। ये पानी का वीक में तीन बार, उससे अधिक प्रयोग ना करें जिनको कब्ज़ की प्रॉब्लम है स्टार्टिंग में, और एक महीने के बाद इस प्रयोग को आपको बंद कर देना है दोस्तों। ये चीज़ का ध्यान रखें जितना मैं बता रहा हूँ। नंगे पैर मिट्टी पे चलना बहुत ज़रूरी है। हमारा शरीर जो है वो मिट्टी से मिलके बना है, तो मिट्टी के संपर्क में आने से आपकी बॉडी की रीअलाइनमेंट हो जाती है। जितना ज़्यादा हो सके नंगे पैर चलें। और मैंने जितने भी आयुर्वेद के नियम बताएं, अगर आप उनका पालन करते हैं, कब्ज़ की समस्या, गैस में गोला बनना, पेट खराब होना, खाया पिया सही से पचना ना, ये सभी प्रकार की समस्याएं आपकी जड़ से खत्म हो जाएं।